तो हेलो फ्रेंड, कैसे हो? हाइप सब बढ़िया होंगे, ठीक हो। फाइनली गाइस आ चुके हैं बड़े मियाँ यानी कि akshay kumar के एक और न्यू एपिसोड में वापस। तो गाइस bade miyan chote miyan की बात भी करेंगे एंड साथ में जोली एल एल वी थ्री की बात भी करेंगे कि कब तक इसका शूट है वो स्टार्ट हो सकता है, जो काफ़ी टाइम से इसकी न्यूज़ है वो चल रही है एंड कब तक ये सिनेमा घरों में आती हुई हमें दिखाई है वो दे सकती है। बट उससे पहले देखो अभी आ, आ, हम bade miyan chote miyan की बात करें, दो सॉन्ग आ चुके हैं और साथ में एक teaser है वो आ चुका है और क्या हाइप दिख रहा है। और जो पीछे उनकी बाईस में मूवीज़ आई थी बड़ी बड़ी, जैसे कि राम सेतु हो गई, बच्चन पांडे हो गई, साथ में रक्षाबंधन, त्रेस की बात करें, सेल्फी हो गई, चलो देखो ओ एम जी टू एक सीक्वल था, फिलहाल उसको छोड़ो। मतलब जो उन्होंने नया करने की कोशिश की है, क्या अभी तक पीछे तो भाई सक्सेसफुल नहीं हो पाया है। Now this time क्या वो दिख रहा है या फिर नहीं। देखो teaser की बात करें, teaser में कुछ आ, इन्होंने दिखाया भी नहीं है, वो teaser नहीं भाई एक ग्लिम्स ही था, ऐसा समझ लो आप। ना ही पृथ्वीराज सुकुमार जी हमें कुछ ज़्यादा लुक है वो देखने को मिली है, सिर्फ akshay kumar and tiger shroff. First half song akshay kumar tiger shroff, second half song थोड़ी सी लुक सोनाक्षी सिन्हा सिन्हा की पाँच सात सेकंड की, बाकी akshay kumar एंड tiger shroff. तो अभी तक इन दोनों पर भी ज़्यादा फोकस है वो किया गया है। एंड जो अभी इवेंट था लखनऊ के अंदर, तो akshay kumar and only the man for tiger shroff, और वहाँ पे भाई क्या ही बवाल हुआ, वो तो होना ही नहीं चाहिए था। मैंने एक एपिसोड अलग से बनाया भी था इसके रिलेटेड, क्या akshay kumar मतलब क्या सुनना पड़ा वहाँ पे उनको, एंड welcome चप्पल छोड़ो फिलहाल। तो बात करते हैं जो फर्स्ट हाफ 24 आवर्स में किस तरह व्यूज काउंट मिले हैं। सबसे पहले इन दोनों सॉन्ग को देखो, फर्स्ट हाफ सॉन्ग आया था जो bade miyan chote miyan का, स्टार्टिंग से ही भाई यहाँ पे उन्होंने ऐड है वो लगा दी। जस्ट मैंने ट्रेलर ट्रेलर नहीं सॉन्ग देखा, थोड़ी देर बाद मैंने देखा कि भाई उसको ऐड लगा दी है। एंड व्यूज मिले थे फर्स्ट हाफ 24 आवर्स में one crore sixty three lakh and five thousand six hundred ninety three ये व्यूज मिले थे। एंड लाइक्स की बात करें तो one lakh eighty nine thousand two one hundred forty three likes and dislike की बात करें thirty eight thousand three hundred sixty seven. मतलब यहाँ पे आप लाइक्स के मुकाबले डिसलाइक देखोगे ऑलमोस्ट सत्रह प्रतिशत एंड तेरह हज़ार सम कुछ कमेंट्स भी थे। एंड मस्त मलंग झूम की बात करें जो सेकंड सॉन्ग आया तो यहाँ पे व्यूज़ की बात करें तो one crore sixty four lakh ninety two thousand five hundred views है वो मिले हैं। तो यहाँ पे कंपैरिजन करोगे फर्स्ट हाफ सॉन्ग से तो ऑलमोस्ट व्यूज़ है वो सिमिलर ही है, बट सेकंड हाफ सॉन्ग के मेरे भाई थोड़े से ज़्यादा है। क्यों, क्या रीज़न है, मतलब कि थोड़ा ज़्यादा पसंद आए है। देखो फर्स्ट हाफ सॉन्ग इन्होंने स्टार्टिंग से ही ऐड है वो लगा दिया था, जो कि सेकंड हाफ सॉन्ग ऐसा इन्होंने बिल्कुल भी नहीं किया था। और जब मैंने यस्टरडे को इसका रिव्यू भी डाला था ना सॉन्ग का, मैंने तब भी बताया था comparison to first song second काफ़ी बेटर है और ये काफ़ी हद तक थोड़ा बूस्ट भी करेगा पिक्चर की हाइप को। एंड यहाँ पे अगर लाइक्स की बात करें तो two lakh five thousand three hundred ninety three likes भी मिले हैं। कंपैरिजन टू फर्स्ट सॉन्ग ज़्यादा है। एंड डिसलाइक की बात करें तो ऑलमोस्ट एट थाउजेंड के आसपास कुछ डिसलाइक्स है वो मिले हैं। और कंपैरिजन करोगे Bade Miyan Chote Miyan फर्स्ट सॉन्ग से थोड़े से कम ही है, थोड़े से नहीं काफ़ी ज़्यादा कम डिसलाइक्स मिले हैं। इससे ये क्लैरिफाई होता है कि फर्स्ट हाफ सॉन्ग ज़्यादातर पब्लिक को पसंद नहीं आया था, जो कि गाइस मैंने इसके रिलेटेड एपिसोड बनाया भी था, जब मैंने रिव्यू डाला था फर्स्ट हाफ सॉन्ग का, मैंने तब भी बताया था कि ठीक ठाक है, इतना ज़्यादा खास नहीं है, जो कि कुछ ऐसा हमें दिखा भी है। हाँ, इंस्टाग्राम रील्स भी अच्छी खासी बनी थी, बट ये हम akshay kumar की बात कर रहे हैं भाई, जो बनी थी इतनी तो हम उम्मीद कर ही सकते हैं भाई, फैंस उनके कम नहीं है, काफ़ी ज़्यादा है। बट ये एक एक्शन मूवी है, हमें ये भी नहीं भूलना चाहिए। बच्चन पांडे को ट्रेलर को काफ़ी बढ़िया बाप लेवल रिस्पॉन्स मिला था, चाहे फिर राम सेतु के ट्रेलर की बात क्यों ना करें, बट बाद में ज़्यादा रिस्पॉन्स नहीं मिला। मतलब ओपनिंग डे की बात करें पंद्रह करोड़ पच्चीस लाख ये था कुछ राम सेतु की ओपनिंग, और तेरह करोड़ सत्तर लाख सम ये था कुछ बच्चन पांडे की ओपनिंग, अगर मैं सही हूँ तो शायद यही थी कुछ ओपनिंग थी राम सेतु की, तो मेरे को याद है पंद्रह करोड़ प्लस ही थी, बच्चन पांडे की यही थी, हाँ ये थी कोई सम दस करोड़ प्लस ही थी, बाकी छोड़ो, एक रक्षाबंधन की थी दस करोड़ से कम। तो ओपनिंग देखोगे भाई उनका बजट काफ़ी ज़्यादा था, बट ओपनिंग वही दस पंद्रह करोड़ के आसपास ही रह गई, जो कि आप उनकी सूर्यवंशी देखोगे इक्कीस में आई थी, वो कोविड का टाइम था एंड उस टाइम ज़्यादा पब्लिक थिएटर में नहीं जा रहे, फिर भी मतलब कि सत्ताईस करोड़ के आसपास ओपनिंग, और यहाँ पे पंद्रह करोड़ के आसपास रह गया मामला। And now this time guys जो अभी तक सॉन्ग आए हैं, टीजर आए हैं, कंपैरिजन टू फाइटर मुझे ऑलमोस्ट सिमिलर हाइप है वो दिख रहा है। जैसे फाइटर के सॉन्ग्स को रिस्पॉन्स मिला था, ऑलमोस्ट सिमिलर ऐसा ही रिस्पॉन्स मिल रहा है अभी तक Bade Miyan Chote Miyan के सॉन्ग्स। अभी सब कुछ नजरें टिकी हुई हैं ट्रेलर पर, बस अभी ट्रेलर अच्छा होना चाहिए। सेकेंड सॉन्ग तो ठीक है, काफ़ी बढ़िया लगा है मेरे को भी और पॉजिटिव रिस्पॉन्स ही मिला है ज़्यादातर इसको सोशल मीडिया में भी। एंड अभी सिर्फ ट्रेलर बचा है, ट्रेलर को बाप लेवल रिस्पॉन्स है वो मिलना चाहिए। एंड साथ में प्रमोशन, प्रमोशन अच्छा खासा होना चाहिए, अच्छा खासा नहीं काफ़ी ज़्यादा भाई मेकर्स को करना चाहिए। अगर इस पिक्चर की ओपनिंग बीस करोड़ से कम रहती है तो भाई कुछ नहीं, कुछ भी नहीं होने वाला है फिर। देखो गाइस ये एक एक्शन मूवी है, कोई रोमांटिक टाइप पिक्चर नहीं है कि चलो ब-, तेरह पंद्रह करोड़ के आसपास से ओपनिंग मिल गई तो अच्छा खासा होल्ड रख देगी, मतलब अच्छा खासा नंबर आ जाएगा डेली भाई। बट एक्शन मूवीज़ में ऐसा नहीं होता है, वहाँ पे वीकेंड में ही धमाका होता है, मतलब कि तीस चालीस करोड़ आ गया, आगे वीकेंड में पच्चीस तीस, आगे वर्किंग डेज में फिर आगे मामला सडनली नीचे गिर जाता है। तो यहाँ पे स्टार्टिंग से ही अच्छा खासा बिजनेस है वो करना होगा। अब तक आप रिकॉर्ड्स उठा के देखोगे एक्शन मूवीज़ का तो भाई स्टार्टिंग से ही अच्छा मतलब ह्यूज ओपनिंग वो लेती हैं। जैसे साउथ की मूवीज़ देख लो, max to max action movies ही आती हैं और पहले दिन सत्तर अस्सी अस्सी करोड़, और आगे वर्किंग डेज पाँचवें छठे दिन पिक्चर सात या फिर आठ करोड़ नेट बिजनेस है वो कर रही होती है। एग्जाम्पल एक वार ऋतिक रोशन की पिक्चर ही देख लो, स्टार्टिंग से क्या पचास करोड़ से ज़्यादा ओपनिंग ली थी और लाइफ टाइम वही तीन सौ सत्रह करोड़ के आसपास, मतलब कि वो ऐसा लगता था मामला चार सौ पाँच सौ भी जा सकता है, बट क्या हुआ, नहीं हो पाया। एक रीज़न है कि हम भाई बोल रहे हैं कि अच्छा खासा ओपनिंग लेनी होगी किसी भी हालत में, और akshay kumar ने अब तक जो भी नया करने की ट्राई की है पीछे तो भाई वो फ्लॉप ही हुए हैं, डिसास्टर उनकी मूवीज़ है वो हुई हैं। और bade miyan chote miyan ये भी एक नया प्रोजेक्ट है, ओ एम जी टू सीक्वल था वो चल गया, एंड now this time नया प्रोजेक्ट है और सभी की नज़रें टिकी हुई हैं। और आगे फिर उनकी जितनी मूवीज़ आ रही हैं, हम एक तो को छोड़ दिया जाए तो ज़्यादातर भाई सीक्वल या फ्रेंचाइजी मूवी है मैक्स टू मैक्स। ये तो रहा भाई, और उम्मीद भी करते हैं कि ग्राउंड लेवल पर धमाकेदार प्रमोशन वो akshay kumar करेंगे, जैसे अभी किया उन्होंने लखनऊ के अंदर एक मंथ पहले ही वो प्रमोशन करना स्टार्ट हो चुके हैं, तो ये कंटिन्यू रखेंगे मार्च के मंथ में, हम ऐसा उम्मीद है वो करते हैं। ये तो रहा भाई bade miyan chote miyan का हालचाल। और मूव करें यहाँ पे जो उनकी नेक्स्ट मूवी है जॉली एल एल बी थ्री, जिसके लिए अभी, अभी अपडेट निकल के सामने आई है। देखो काफी टाइम से चल रहा था कि अरशद वारसी और akshay kumar एक साथ आ सकते हैं, जो कि फाइनली अभी कंफर्म भी हो चुके हैं। और हमें भाई यही चाहिए था कि अगर आपका नया कंटेंट नहीं चल रहा है, चलो भाई सीक्वल पे वर्क करें या फिर अपनी फ्रेंचाइजी पार्ट वन टू थ्री फोर आ रहा है तो फोर पे वर्क करें, जो कि ऐसा akshay kumar ऐसा कर भी रहे हैं। बट यार थोड़ा टाइम अभी ले सकते थे, मतलब जल्दी जल्दी बंदा भाई वो काम करता है, मेरे को ये अच्छा नहीं लगता भाई, थोड़ा टाइम ले सकते थे आप। यहाँ पे आपने ये शूट करना है वो शूट करना है, भाई ऐसा याद भी कैसे रखते हो आप। नो दिस टाइम बात करें, देखो अभी एल एल बी थ्री की बात करें तो इसका शूट है वो मई के मंथ में स्टार्ट होने वाला है, बट उससे पहले akshay kumar शूट करेंगे वेलकम थ्री। जी हाँ, वेलकम थ्री अप्रैल से पहले पहले इसकी शूटिंग, हाँ अप्रैल मई तक पहले पहले शूटिंग इसकी कंप्लीट अब हो जाएगी। अभी इसका जो शेड्यूल है मुंबई के अंदर रहने वाला है, 45 डेज़ के अंदर इसका शूट चलेगा कंटिन्यू यहाँ पे वेलकम थ्री का, एंड सात दिन टोटल आप शूट है, फिर इसका कंप्लीट है वो हो जाएगा। एंड फिर akshay kumar निकल जाएंगे यहाँ पे जॉली एल एल बी थ्री की शूटिंग मई में स्टार्ट करेंगे। एंड ये पिक्चर वो 25 में सिनेमाघरों में आने वाली है, यानी कि नेक्स्ट ईयर भी उनका हाउसफुल फाइव एंड साथ में एल एल बी थ्री है वो आने वाली है। मतलब कि ये भी एक फ्रेंचाइजी मूवी है वो रहने वाली है, मतलब नया वो ट्राई अभी नहीं कर रहे हैं फिलहाल, जो कि करना भी नहीं चाहिए अगर नहीं चल रहा है। फिलहाल सभी की नज़रें अभी bade miyan chote miyan पे ही टिकी हुई हैं। लेट्स सी गाइस, सभी देखते हैं। और इसका जो डायरेक्शन है वो सुभाष कपूर है वो करने वाले हैं, जो कि प्रोड्यूस की बात करें तो यहाँ पे cap of good films and साथ में डिज्नी है वो करने वाले हैं। तो इंतज़ार रहेगा सबसे पहले bade miyan chote miyan का, बाकी बाद में देखा जाएगा। तो बाकी इस सभी के लिए।